दोस्तों मैं मन्जीज सिंग एडिया मेट टीवे के मादर से आज लाइब हुआं जो हमारे बीच किसान है आज महां पड़ाव है खाजुवाडा में जो महां पड़ाव है एक हमारे साथ किसान नेता है जो उनसे परिच्चे अकरवाएंगे कि क्या उनका कहना है जो यह सिंचाई पानी का मुद्दा है काफी लिम्मे समय चला रहा है 2004 से हम अंदोलन रखता है इस छेतर का किसान नोजवान उसी मुद्दे का आगाज यहां से एक बार फिर खजवाड़ा सी किया है और इसी को हम समर्थन देने के लिए आये हैं और पूरी तरह से किसानों के साथ समर्पित है और जब तक 80% पानी सरकार इस इलाके का शेर रिजर्व नहीं कर देती तब तक हम पीछे नहीं एटेंगे क्योंकि इस इलाके की जरूरत 58% पानी रिजर्वेसन है जो हमारा सेर होगा तो एक बारी तीन बारी की यह जरूरत और यह बार बार हमें लड़ना नहीं पड़ेगा लेकिन सरकार इतनी नाकाम सरकार हैं यहां पर आई है कि किसान की असली पीड़ा को ना समझ करके वो अपने डिंडोरे और अपने अलग तरीके के लोली पॉपस यहां के किसानों को देती है यहां का किसान और नोजवान अब जाग गया है अब इनके चंगुल में नहीं आएगा हम दोबारा 2004 के इतियास को दोराएंगे अगर कुर्बानिया देनी पिडी तो और देंगे लेकिन इस इलाके को उजडने नहीं देंगे इस इलाके को फिर से खुशाल करेंगे इसके लिए चाहिए हमें किसी भी कदर से गुजरना पड़े हम वोई करने के तयार है लेकिन सरकार को नाक रगड़वा करके घुटनों के बल ला करके हम 58% पानी रिजड़व कराएंगे अब की बार जो यांदोलन की चिंगारी खाजवाला से उठी है इससे अंजाम तक हम पहुंचाएंगे और 58% का जो हमारा शेर है उसके बिना हम सरकार से कोई बात नहीं करेंगे और जो यहां के अधिकारी है जो वारता का नियोता बार बार दे रहे हैं उनके पास ऐसा कोई समाधा नहीं है नहीं उनके लेवल की बात है जब तक चीफ इंजीनियर या बड़े अधिकारी हमसे वारता के लिए नहीं आएंगे तब तक वारता कोई मतलब नहीं बनता है अब देखने वारी बात है जो इस किसान मजदूर वफारी सगर समित्य है इसके बहुत सारे किसान जो इसको कमांड कर रहे हैं संजो जके थान सिंग जी भाट्ती कोसा देख समांगी लाल जी मेगवाल पागीरत जी जानी सचिफ जुगिंदर्पम सिंग जी मिट्टू बूप सिंग जी भांबू अनता बहुत सारे किसान है यहां आप लाइव किसी देख रहे हो मैं मन्जी सिंग इंडिया मीट टीवी के